अस्सलाम वालेकुम everyone, I hope you guys are feeling good. आज के इस फ्रेश व्लॉग में हम एक्सप्लोर करने जा रहे हैं zaingair एरिया का ही एक विलेज जिसका नाम है Cherhar. Cherhar से पहले एक गांव आता है, उसका नाम है अर्जा सोबन। आप यहाँ से विजुअल्स को चेकआउट कर सकते हो। जो ये वाला गांव आपको नज़र आ रहा है ये बोटिंग है सारा, और वो वाला जो एरिया आपको नज़र आ रहा है वो है वटलब, और वहाँ से दूर से जो नज़र आ रहा है ये है एशिया जो सेकंड लार्जेस्ट लेक है वुलर लेक। ये पहला वाला रास्ता था यहाँ से, फिर इस वाले रास्ते को कट किया गया, यहाँ से रास्ता निकाला गया। आप रास्ते के विजुअल्स, मेरे लेफ्ट साइड के विजुअल्स चेक कर सकते हो। सारा एरिया यहाँ से zaingair का ही नज़र आ रहा है। जिस वाले गांव को हम एक्सप्लोर करने जा रहे हैं जिसका नाम है Cherhar, वो सोपोर से लगभग 20 किलोमीटर्स की दूरी पे वाक़ है। पहले हमें सोपोर से गाड़ी लेनी पड़ेगी botingoo के लिए, जो कि पड़ता है 11 किलोमीटर्स अवे फ्रॉम सोपोर। उसके बाद botingoo से लेकर आगे cherhar तक 9 किलोमीटर्स हैं। आप इस रास्ते के विजुअल्स को चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे एक zaingair का फेमस दारुल उलूम भी है जिसका नाम जामिया रियाज़ुस सालिहीन है, जिसके मोहतमिम हैं मौलाना सजाद हुसैन नदवी साहब। आप आगे के विजुअल्स को चेकआउट कर सकते हो, कितने ब्यूटीफुल विजुअल्स आ रहे हैं माशाअल्लाह। जो आप राइट साइड में विलेज देख रहे हो, इस विलेज का नाम मुकाम शहीद मीर। वहाँ से वो रोड आपको नज़र आ रहा होगा, वहाँ से ही हमें ऊपर जाना है। इस पहाड़ के दूसरी तरफ से जो गांव, जो आज की डेस्टिनेशन है हमारी Cherhar, वो उसी इस पहाड़ के उस वाले साइड से पड़ता है। फिर मैं आपको याद दिलाऊं, हर एक व्लॉग में यही कहता हूं कि जो भी अपर वाले एरियाज़ होते हैं वहाँ पे जो रोड होता है ब्लाइंड कर्व ज़्यादा होते हैं, तो आपको चाहिए कि सेफली ड्राइव करें इन ब्लाइंड कर्व्स पे। यहाँ से आप विजुअल्स को चेकआउट कर सकते हो। जो आपको लेक नज़र आ रही है, ये एशिया सेकंड लार्जेस्ट लेक है, वुलर लेक है, और वहाँ से आपको जो नज़र आ रहा है वो बाबा शुक्रउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत शरीफ है, जिसको मैंने ऑलरेडी एक्सप्लोर किया हुआ है। आप मेरे पिछले व्लॉग्स में चेकआउट कर सकते हो। माशाअल्लाह, आगे के विजुअल चेक कीजिए माशाअल्लाह।
जो ऐसे विलेजेस जिनका नाम पहले कभी नहीं सुना होता है, बीच बीच में सुना होता है, तो उसको प्रोनाउंस करने में थोड़ी सी गलती होती है, उसके लिए मैं माजरत चाहता हूँ अपनी ऑडियंस से। माशाल्लाह आप वहाँ से देख सकते हो जो वो वाला पहाड़ आपको नज़र आ रहा है, इस पहाड़ के दूसरे साइड से रामपुरा राजपुरा की बस्ती पड़ती है। वीडियो में बने रहे, हम वहाँ तक भी जाएंगे और हमें थोड़ा सा ट्रैक करना है आगे, अगर टाइम मिला तो ट्रैक करेंगे, फिर आपको वहाँ से भी विजुअल्स दिखाएंगे रामपुरा राजपुरा के।
यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल प्लेस है, वाह माशाल्लाह। यहाँ से मैक्सिमम विलेजेस अब जो zaingair का लोअर बेल्ट है उसके मैक्सिमम विलेजेस यहाँ से नज़र आ रहे हैं।
आप देख सकते हो कि यहाँ पर भी बहुत सारे लोग आते हैं एंजॉय करने के लिए। अब हम इंटर हो चुके हैं cherhar के एरिया में, यहाँ से आप विजुअल चेक आउट कर सकते हो। ये जो आपको एरिया नज़र आ रहा है रेजिडेंशियल हाउसेज जो भी आपको आगे से दिख रहे हैं, ये cherhar के रेजिडेंशियल हाउसेज हैं। मैं आपको वहाँ आगे भी ले चलता हूँ, आप बने रहे वीडियो में। आप गांव के अंदर के विजुअल्स को भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा।
वहाँ से हमें ट्रैक करके ऊपर जाना है, उस वाले ऊपर वाले पीक पे जो टॉप है, ऊपर पहाड़ का जो टॉप है वहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा। वहाँ से रामपुरा राजपुरा अच्छी तरह से नज़र आ रहा है। वहाँ से जाके हमें ट्रैक करके जाना है, बाइक को साइड पे रख के ट्रैक करके ऊपर जाना है। तो वहाँ हम कोशिश करेंगे आज जाने की, फिर आपको वहाँ के विजुअल्स भी आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे इसी वीडियो में।
आप यहाँ के विजुअल्स को चेकआउट कर सकते हो। एज़ कम्पेयर टू जो नीचे एरिया है, बहुत ज़्यादा ठंडी हवाएं होती हैं गर्मी के मौसम में भी, इसलिए इन जगहों पे इस वाले मौसम जून जुलाई में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। अब गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव भी लिया है कि जो भी फार फ्लंग एरियाज़ हैं उन तक आजकल मैकडमाइज्ड रोड बनाए जाते हैं। इसके मेरिट्स भी हैं और डिमेरिट्स भी हैं। मेरिट्स ये हैं कि जो यहाँ के लोग हैं, पीपल हैं, उनको आसानी होती है, और डिमेरिट्स ये हैं कि जो यहाँ का इन्वायरमेंट था बहुत ही प्योर होता था, लेकिन जब यहाँ पे ये अच्छे से मोटरेबल होता है, गाड़ियाँ आती हैं, तो फिर हर कोई यहाँ पे आना पसंद करता है। फिर वो साथ में जो कुछ भी लाता है यहाँ से वो पॉलीथीन वगैरह यहाँ ही फेंक कर वापस चला जाता है, जिससे कि जो यहाँ का एनवायरनमेंट है बहुत गंदा होता है। वहाँ से आप विजुअल्स को चेकआउट कर सकते हो, माशाल्लाह देख सकते हो माशाल्लाह। यहाँ पर भी आपको अभी भी लकड़ी के मकान नज़र आएंगे बीच में, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो विजुअल्स को माशाल्लाह माशाल्लाह। आप आगे के विजुअल्स को ज़रा चेक कीजिए, माशाल्लाह कितने ब्यूटीफुल विजुअल्स आ रहे हैं।
यहाँ से आप विजुअल्स को चेक कर सकते हो। यहाँ का ये जो शॉप आप देख रहे हो अभी भी लकड़ी का बना हुआ है। यहाँ पे फिर भी आपको नज़र आएंगे लकड़ी के अलावा जो ब्रिक्स के मकान बने हुए हैं वो आपको नज़र आएंगे माशाअल्लाह। ये यहाँ की मस्जिद शरीफ है, मस्जिद बिलालिया। ये वाला रोड आपको यहाँ तक ही है। इस वाले पहाड़ के जो दूसरे तरफ है वो है रामपुरा राजपुरा, यहाँ से भी जा सकते हो। इस रोड का खात्मा हो चुका है, इससे आगे मोटरेबल नहीं है। अगर आपको आगे जाना पड़ेगा रामपुरा राजपुरा, या तो ये वाला रूट आपको लेना पड़ेगा या तो ये वाला रूट। सुनने में आया कि इजी वाला रूट है according to my today's guide mister Mohammad Saleem Najar साहब।
इस वाले रोड से हमें ऊपर जाना है, देखते हैं बाइक कहाँ तक जाती है, फिर हमें आगे से ट्रैक करके जाना है। तो यहाँ से नया रोड निकाला गया है, हम ट्राई करते हैं आगे जाने की, कहाँ तक है रोड। अच्छा, आप चेकआउट कर सकते हो कितना गंदा रोड है।
अपनी बाइक यहाँ पे पार्क की है। अब हम यहाँ से ये वाला रूट हमें ट्रैक लेना है आगे तक। हम बाइक और आगे ले जा सकते थे लेकिन हमने सोचा कि यहाँ तक ही रखेंगे और हम इसी वाले ट्रैक को फॉलो करेंगे, फिर टॉप पे पहुँच जाएंगे। वहाँ से बहुत ही अच्छे विजुअल्स आ रहे हैं। वहाँ से हमें रामपुरा राजपुरा के विजुअल्स भी देखने को मिलेंगे। आप बने रहे वीडियो में, जो हम देखेंगे आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। हमें 10-15 मिनट हो गए ट्रैक करते हुए, लेकिन हम अभी भी नहीं पहुंच रहे हैं अपने जो आज की ब्यूटीफुल डेस्टिनेशन है। आप बने रहे वीडियो में, देखते हैं और कितना टाइम लगता है। फाइनली जो आज की हमारी ब्यूटीफुल डेस्टिनेशन है हम वहाँ पे पहुँच चुके हैं। वाह माशाअल्लाह, वाह।
आप ज़रा चेक कीजिए कितनी ब्यूटीफुल प्लेस है यहाँ पे। cherhar से जहाँ पे मैंने बाइक पार्क की थी आगे, वहाँ से ट्रैक करके हम यहाँ पे पहुँचे। At least it took us 20 minutes to reach this very beautiful destination, जहाँ से हमने अपनी बाइक को पार्क किया था। और आप वहाँ से जो आपको रेजिडेंशियल हाउसेज नज़र आ रहे हैं वो वाले रेजिडेंशियल हाउसेज रामपुरा राजपुरा के हैं। और यहाँ से मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। आप यहाँ से विजुअल्स को चेकआउट कर सकते हो। माशाल्लाह बड़ा जो एरिया दिख रहा है cherhar के गांव, वहाँ बीच में यहाँ से वो दो रेजिडेंशियल हाउस हमें cherhar के नज़र आ रहे हैं और वो वहाँ से zaingair के लोअर बेल्ट के कुछ विलेज हमें नज़र आ रहे हैं। आप यहाँ से विजुअल्स को एंजॉय कीजिए, चेक कीजिए। माशाल्लाह आप यहाँ के विजुअल्स को ज़रा चेक कीजिए, कितने बड़े विजुअल्स आ रहे हैं यहाँ से। यहाँ से मैं कहूँगा कि यहाँ से छोटा मोटा अल्पाइन लेक जैसा देखने को मिल रहा है। माशाल्लाह आप ज़रा चेक कीजिए।
I hope कि इस वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आया होगा। आप यहाँ के विजुअल्स को एंजॉय कर सकते हो, देख सकते हो कितनी ज़्यादा ब्यूटी है यहाँ पे, बहुत ही बढ़िया व्यूअर्स हैं यहाँ के। आप मेरे राइट साइड से विजुअल्स को एंजॉय कर सकते हो, चेक कर सकते हो।